Good evening students, welcome to Doubtnut. स्वागत है आप सबका doubtnut की लाइव SOCIAL SCIENCE की क्लासेस में। मैं हूं अनुष्या, आपकी SOCIAL SCIENCE टीचर। एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? आई होप आप सब ठीक हो। एंड आई ऑल्सो होप कि सारे बच्चे अच्छे से पढ़ रहे हैं, क्योंकि चैप्टर हमारा चल रहा है RESOURCES. ठीक है, क्लास एट्थ के लिए ये लेक्चर चल रहा है एंड चैप्टर चल रहा है आपका RESOURCES. एंड ये चैप्टर मैंने आपको पहले भी बताया कि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है इस कंटेक्स्ट में कि ये चैप्टर आगे भी रिपीट होने वाला है, क्लास नाइन्थ क्लास टेंथ में भी ये चैप्टर बहुत काम आएगा। सो बेटर यही होगा कि आप इसी क्लास में, क्लास एट्थ में ही अच्छे से क्लियर कर लो कि RESOURCES का क्या मतलब है, आ, कैसे कैसे अलग अलग टाइप के RESOURCES होते हैं एंड क्यों RESOURCES इंपॉर्टेंट है। ओके, चलो तो आगे बढ़ने से पहले जल्दी से हम आप बच्चों का टाइम टेबल देख लेते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आपका न्यू सेशन स्टार्ट हो गया है। हम फर्स्ट चैप्टर से एकदम स्टार्टिंग से क्लासेस रख रहे हैं। सो, जल्दी से आप अपना टाइम टेबल देख लो ताकि आप बच्चों को भी एक आइडिया लग पाए कि कौन सा सब्जेक्ट कब हो रहा है एंड आप अकॉर्डिंगली प्लान कर पाओ चीज़ों को। सो मॉर्निंग बैच की अगर हम बात करें तो टेन ए एम सुबह दस बजे साइंस की क्लास लग रही है and eleven A M maths. Evening में चार बजे four P M maths, five P M science, six P M English और seven P M social science. अभी सात बज रहे हैं एंड SOCIAL SCIENCE की क्लास चल रही है, तो ये तो आपको पता होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट। वैसे तो काफ़ी सारे बच्चे इस क्लास को ज्वाइन कर चुके हैं, बट आई थिंक कि कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिन्हें दिक्कत आ रही है हमारे ऐप में फ्री क्लासेस ढूंढने में, है ना। सो, जल्दी से देख लेते हैं कि कैसे फ्री क्लासेस को देखना है। सबसे पहले तो आप क्या करोगे, फ़ोन उठाओ और हमारे doubtnut के ऐप को ओपन करो। कुछ इस तरीके से स्क्रीन आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट लाइव क्लास वाले ऑप्शन के पास जाओ, ठीक है, लाइव क्लास ऐसे ऊपर लिखा हुआ होगा एंड then थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करो। थोड़ा और नीचे जाओगे तो आपको दिखेगा रीसेंट क्लासेस लिखा हुआ, ठीक है। रीसेंट क्लासेस मतलब ऐसी क्लासेस जो अभी रिसेंटली हाल ही में हुई हैं। फिर आप थोड़ा साइड की तरफ स्क्रॉल करोगे तो आपको वो सारी क्लासेस दिख जाएंगी जो अभी रिसेंटली कवर हुई हैं। जो भी सब्जेक्ट, जो भी क्लास आपको अटेंड करना है उसके ऊपर क्लिक करो, ठीक है। एंड नीचे एक ऑप्शन आएगा सी ऑल चैप्टर्स, अगर आप उसके ऊपर भी क्लिक करोगे तो इस तरीके से एक लिस्ट आपको मिल जाएगी एंड इसमें से जो भी चैप्टर आपको चाहिए, जो भी लेक्चर आपको देखना है, आप सेलेक्ट करके देख सकते हो। ओके, सो अभी आप बच्चों के स्क्रीन के सामने एक पोल आएगा, जल्दी से बता दो क्या आपको समझ आया कि कैसे मिलेंगी doubtnut ऐप पर फ्री क्लासेस।
चलो आगे बढ़ते हैं, जल्दी से आप सारे बच्चों के डाउट्स को क्लियर करते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे। ओके, सो एक स्टूडेंट ने लिखा है मैम इस titanium a future metal. Titanium, हाँ इसे फ्यूचर मेटल कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि टाइटेनियम की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसा मेटल है जो बहुत हल्का होता है, बहुत लाइट वेट होता है इसका, एंड काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग भी होता है। ओके, इसके अलावा इससे रस्ट, जंग ज़्यादा जल्दी से नहीं लगता है, ठीक है। जैसे आयरन के साथ हो, क्या होता है, अगर आप आयरन की किसी मटेरियल को पानी में या फिर बहुत देर तक बाहर रखोगे तो कुछ एक रेडिश कलर का लेयर आने लग जाता है आयरन के ऊपर। ऐसा टाइटेनियम के साथ नहीं होता है। तो ऐसा कहा जाता है कि टाइटेनियम को काफ़ी सारी चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं काफ़ी अच्छे से। तो येस, टाइटेनियम को हम एक फ्यूचर मेटल कह सकते हैं। नेक्स्ट स्नेहराज, आपने पूछा है why is diamond so costly. Okay, इतने सारे ओ लगाकर, तो डायमंड कॉस्टली क्यों है? देखो वैसे तो पूरा इकोनॉमिक्स अभी हम नहीं समझेंगे, एक बहुत ही शॉर्ट तरीके से इसे समझते हैं। डायमंड की अगर हम बात करें तो ये बहुत रेयरली मिलता है, ठीक है। ऐसा थोड़ी होगा कि आप ज़मीन में कहीं पर भी खोदना स्टार्ट करोगे और अचानक से डायमंड मिल जाएगा, नहीं, बहुत रेयरली मिलता है। तो जनरली क्या होता है, ऐसी चीज़ें जो बहुत मुश्किल से हमें मिलती हैं उन चीज़ों का प्राइस बहुत कॉस्टली होता है, ठीक है। डायमंड हो गया, एंड एक स्टूडेंट ने गोल्ड का भी पूछा था शायद, ठीक है, कि गोल्ड का कॉस्ट इतना ज़्यादा क्यों है, तो उसका भी यही रीज़न है, बहुत मुश्किल से हमें ये मिलते हैं, रेयरली ये मिलते हैं, इस वजह से ये कॉस्टली है, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हर एक चीज़ जो बहुत मुश्किल से मिलती है वो कॉस्टली है। मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि हम जो ह्यूमंस हैं, हम इंसान हर एक चीज़ को एक वैल्यू देते हैं, ठीक है। अभी एज अ सोसाइटी हमें लगता है कि डायमंड एंड गोल्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो वो कॉस्टली चल रहा है, ओके। अगर मान लो कल को हम उठते हैं और हमें लगता है कि डायमंड गोल्ड इन सब में कुछ नहीं रखा, बहुत बेकार है, तो ऐसे में उसका जो कॉस्ट है वो गिरने लग जाएगा, okay. So I hope Snehraj आपका ये डाउट क्लियर हो गया है। नेक्स्ट स्वीट हार्ट ने पूछा है, ओके, बहुत ही अच्छा नाम रखा है आपने। सो, आपने पूछा है कि मैम जापान में वाटर सेविंग के लिए बहुत अच्छे गैजेट्स, आई थिंक गैजेट्स है ये, बना रहे हैं, ओके। चलो, तो ये बहुत अच्छी बात है। एंड क्योंकि आपने ये लिखा है कि जापान में वाटर सेविंग के लिए बहुत सारे गैजेट्स बनाए जा रहे हैं, तो एक क्वेश्चन आप सारे बच्चों के लिए कमेंट सेक्शन ओपन है, ठीक है, आप लोग बता सकते हो कि इंडिया में हम लोग क्या कर सकते हैं ताकि हम लोग वाटर को कंजर्व करें, ठीक है। सो ये आप बच्चों को बताना है, आपको पता है कि कमेंट्स आपके मैं देख के कल तक अच्छे से मैं रिप्लाई कर दूंगी। सो जापान का तो ठीक है, इंडिया में हम लोग क्या कर सकते हैं ताकि हम वाटर को कंजर्व करें? जैसे छोटी मोटी चीज़ें भी आप बता सकते हो। एक अगर चीज़ मैं बताऊं तो जैसे अगर आपके घर में कोई लीकी टैप है, ऐसा कोई टैप है जो लीक करता है, तो हम अगर उसे फिक्स कर दें तो उससे ही बहुत ज़्यादा हम पानी सेव कर लेंगे। ओके, इसके अलावा हम और क्या-क्या कर सकते हैं आप बच्चों को कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, स्नेहराज का ही डाउट है, ma'am what is biological diversity? Biological diversity का क्या मतलब है? तो इन जनरल अगर आप अर्थ में देखोगे तो हर एक चीज़ में डाइवर्सिटी है, ठीक है, वैरायटी है। अगर हम प्लांट्स की बात करें तो कितने अलग-अलग टाइप के प्लांट्स होते हैं ना। सिमिलरली अगर हम एनिमल्स की बात करें तो बहुत सारे अलग-अलग टाइप के एनिमल्स होते हैं। इसी चीज़ को हम कहते हैं बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, कि बायोलॉजिकली लाइफ फॉर्म को अगर हम देखें तो लिविंग थिंग्स भी बहुत अलग-अलग टाइप के होते हैं। इसी चीज़ को हम कहते हैं बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। ओके, कृतिका ने पूछा है, ठीक है, मैम फायर का इन्वेंशन नहीं किया था क्या? ठीक है, अच्छा, सो दो वर्ड्स होते हैं, एक होता है डिस्कवरी और एक होता है इन्वेंशन। ठीक है, नॉर्मली हमें क्या लगता है दोनों का मतलब सेम है, कैसे भी यूज कर लेते हैं, ऐसा नहीं होता। डिस्कवरी वर्ड हम कब यूज करते हैं? जब कोई चीज़ पहले से ही हो पर हमें पता नहीं था, ठीक है, जब ऐसी चीज़ का पता लगता है तो हम डिस्कवरी कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल फायर, ऐसा आग कोई नई चीज़ थोड़ी है, हमें पता लगने से पहले भी तो आग और फायर ये सब होता था, तो फायर का हमने डिस्कवरी करा, ठीक है। इन्वेंशन वर्ड हम कब यूज करते हैं? जब वो चीज़ हो ही ना और हमने एकदम नई कोई चीज़ बनाई हो। जैसे अगर हम बात करें एरोप्लेन की, ठीक है, तो एरोप्लेन ऐसा थोड़ी है कि नेचर में पहले से ही था, हम लोगों ने बनाया ना उस चीज़ को, तो उसका इन्वेंशन हुआ था, ठीक है। इसलिए कल मैंने क्लास में फायर के बारे में कहा था कि फायर को हमने डिस्कवर करा, फायर पहले से ही था नेचर में बट हम लोगों को पता नहीं था, इसलिए फायर को हमने डिस्कवर करा, इन्वेंट नहीं करा। ओके, नेक्स्ट अनुज। अच्छा अनुज देखो, आपने ma'am I have a doubt तो लिखा है, ठीक है, साथ साथ आप ये भी लिख दो कि डाउट क्या है, फिर मैं जैसे अभी बाकी सारे बच्चों के डाउट्स डिस्कस हो रहे हैं ना, तो ऐसे आपके डाउट को भी डिस्कस कर लेंगे। सो, जिन भी बच्चों को डाउट है, हैशटैग डाउट आप लिख रहे हो, बहुत ही बढ़िया। साथ ही साथ एक सेंटेंस में क्लियरली बता दो कि आपका डाउट क्या है, तो मैं नेक्स्ट क्लास में आपका डाउट क्लियर कर दूंगी, ठीक है। फिर भावना, हम लोग RESOURCES के बारे में बात कर रहे थे, तो भावना ने कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं कि वाटर एंड इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि हमें इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ये यूज़फुल हैं, हमारे नीड्स को सेटिस्फाई कर सकते हैं, तो वाटर और इलेक्ट्रिसिटी भी क्या है, RESOURCES हैं। फिर अंशिका ने नेचुरल RESOURCES लिखा है तो मैं एक बार नेचुरल रिसोर्स बता देती हूँ क्या होता है। नेचुरल रिसोर्स क्या होता है? ऐसा कोई भी रिसोर्स जो हम नेचर से उठा के बिना ज़्यादा कोई चेंज करे यूज़ करते हैं, उसे हम नेचुरल रिसोर्स कहते हैं। ठीक है, जैसे जब हम लोग ब्रीद करते हैं, हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, एयर से ऑक्सीजन को ले रहे हैं, और ऑक्सीजन को ऐसा थोड़ी है कि हम कुछ बदलते हैं, डायरेक्टली ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं। तो ऑक्सीजन क्या है, एक नेचुरल रिसोर्स है। चलो, सो शिवम ने लिखा है ma'am I am a new student. Okay, so Shivam welcome to our class. And काफ़ी सारे नए बच्चे आ रहे हैं क्योंकि न्यू सेशन है, तो उन सारे न्यू स्टूडेंट्स को आ, मेरी तरफ से welcome. And अच्छे से पढ़ो, ठीक है, क्विज अटेम्प्ट करो एंड जो भी डाउट्स है बिना डरे पूछो, सारे आपके डाउट्स क्लियर कर दिए जाएंगे। एंड अगर क्विज की बात करें तो आपको पता है क्लास के एंड में आप बच्चों का क्विज होता है एंड काफ़ी सारे बच्चे क्विज को अटेंड कर रहे हैं। काफ़ी सारे बच्चे आ, ऐसे हैं जिनके सारे आंसर्स राइट आ रहे हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। So Lakshit, X Y Z, Jyoti, Divyanshu, study lover, Megha, Harsh, sweetheart, इन सब के आंसर्स राइट हैं। Very good, keep it up. कुछ तो बहुत ज़्यादा खुश भी हैं कि ये आंसर राइट है, ठीक है, अच्छी बात है कि आप लोग क्विज में बहुत अच्छे से कर रहे हो। Anshika, all my answers are correct, thank you ma'am for this explanation, welcome Anshika and very good. And X Y Z, हाँ एक्स वाई जेड का डाउट था ये कि gold is also so costly. So ये आई होप कि आपको ये क्लियर हो गया जब हम डायमंड के बारे में बात कर रहे थे, सेम रीजनिंग है। ओके चलो, तो काफ़ी सारे बच्चों के डाउट्स क्लियर हो गए हैं, और भी अगर डाउट्स हैं तो लिख दो कमेंट सेक्शन में, नेक्स्ट क्लास में क्लियर कर दिया जाएगा। जल्दी से ये डिस्कस करते हैं कि लास्ट क्लास में, प्रीवियस क्लास में हमने किस चीज़ के बारे में बात करी। हमने सबसे पहले तो समझा कि रिसोर्स क्या होता है, ठीक है। रिसोर्स होता क्या है वैसे? कोई भी चीज़ जिससे हमारी कोई भी नीड्स सेटिस्फाई हो, कोई भी ऐसी चीज़ जो यूजफुल हो हमारे लिए, उसे हम रिसोर्स कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल वाटर, ठीक है, पानी की ज़रूरत होती है ना हम सबको, हम पानी पीते हैं, घर में पानी यूज़ होता है, इंडस्ट्रीज़ में पानी यूज़ होता है। सो वाटर क्या है, ये एक रिसोर्स है। फिर हमने क्या बात करी Types Of Resource की। Types Of Resource में हमने क्या कहा, एक तो होता है नेचुरल रिसोर्स, जो अभी अंशिका के कमेंट को देखकर मैंने एकदम और अच्छे से समझा दिया था। सो नेचुरल रिसोर्स होता है। सेकंड क्या होता है, ह्यूमन मेड रिसोर्स एक टाइप होता है, और एक और टाइप होता है जिसे हम कहते हैं ह्यूमन रिसोर्स। तो नेचुरल रिसोर्स हम अच्छे से कवर कर चुके हैं, आज के क्लास में हम बाकी दो टाइप्स को भी कवर करेंगे। जल्दी से एक बार इस डायग्राम को रिवाइज कर लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो जब भी हम रिसोर्स के बारे में बात करते हैं तो चार चीज़ें देखनी होती हैं, ठीक है। एक तो ह्यूमंस, ठीक है, मैंने आपको क्या बताया, हम इंसान जो हैं, हम ह्यूमंस रिसोर्स को वैल्यू देते हैं, ठीक है। जैसे डायमंड एक्सपेंसिव क्यों है, गोल्ड एक्सपेंसिव क्यों है, क्योंकि हम लोगों ने उसे वैल्यू दे रखी है, ठीक है। अगर कल को अगर हम उठते हैं और कहते हैं कि बहुत ही बेकार चीज़ है डायमंड एंड गोल्ड, इसे आज से हम यूज़ नहीं करेंगे, तो ऐसे में क्या होगा, डायमंड और गोल्ड एक रिसोर्स ही नहीं रहेगा, ठीक है।
सो ह्यूमंस, हम लोग एनवायरनमेंट से रिसोर्स को निकालते हैं। जैसे अगर हम पानी की भी बात करें तो पानी को एनवायरनमेंट से, अंडरग्राउंड से भी हम निकाल सकते हैं, तो ये फिजिकल एनवायरनमेंट हो गया। निकालते कैसे हैं पानी को? टेक्नोलॉजी को यूज़ करके। अगर आप कोई पंप यूज़ कर रहे हो तो वो टेक्नोलॉजी हो गया। पानी को निकालने के बाद हम क्या करते हैं, किसी इंस्टीट्यूशन को दे देते हैं, ठीक है। जैसे मान लो म्यूनिसिपैलिटी को बोल दिया कि आपको हम ये पानी दे रहे हैं, अब आपका काम है कि आप सोसाइटी में सबको पानी दो। तो इस तरीके से हम रिसोर्स को यूज़ करते हैं। ह्यूमंस, एनवायरनमेंट, टेक्नोलॉजी, इंस्टीट्यूशन, ये चार चीज़ें they play an important role, ठीक है। सो नेचुरल RESOURCES हम कर चुके हैं। अब हम समझते हैं कि ह्यूमन मेड रिसोर्स का क्या मतलब है, ठीक है। Sometimes natural substances become resource only when their original form has been changed. देखो कई बार तो क्या होता है, हम नेचर से रिसोर्स को निकालते हैं और उसे डायरेक्टली यूज कर लेते हैं, बट कई बार क्या करना पड़ता है, हमें उस रिसोर्स को थोड़ा सा बदलना पड़ता है ताकि हम उसे यूज कर पाए। ओके, जैसे कि अगर हम आयरन की बात करें, ठीक है, आयरन को हम चलो नेचर से तो निकाल सकते हैं, पर निकालने के बाद हमें आगे कुछ तो करना पड़ेगा ना आयरन के साथ, कोई प्रोसेसिंग करना पड़ेगा, आयरन से कोई चीज़ बनानी पड़ेगी, तभी वो यूजफुल बनेगा। तो ह्यूमन मेड रिसोर्स, अगर आप इस वर्ड को ही ध्यान से देखो तो ह्यूमन मेड मतलब कोई ऐसी चीज़ जो हम इंसानों ने बनाई हो, ठीक है, उस टाइप के रिसोर्स को हम ह्यूमन मेड रिसोर्स कहते हैं, ठीक है। जैसे कि हम लोग नेचुरल RESOURCES को यूज़ करके क्या करते हैं, नेचर से मान लो आपने स्टोन निकाल लिए, ठीक है, एंड अलग-अलग टाइप की चीज़ें, रॉक्स निकाल लिए, उनसे हम बिल्डिंग बना सकते हैं, ब्रिज बना सकते हैं, रोड बनाते हैं, मशीन्स बनाते हैं, कार, ट्रक्स, व्हीकल्स बनाते हैं। तो ऐसी कोई भी चीज़ जो हम इंसानों ने बनाई है पर वो हमारे लिए एक रिसोर्स है, उसे हम क्या कहते हैं, ह्यूमन मेड रिसोर्स। ओके, जैसे अभी आप सब बच्चों के हाथ में क्या होगा, फ़ोन, ठीक है। सो फ़ोन में आप लोग क्लास देख रहे हो एंड फ़ोन ऐसा तो नहीं है ना कि नेचर से हमें फ़ोन मिल गया, नहीं, हम इंसानों ने फ़ोन को बनाया है। तो फ़ोन भी क्या हो गया, एक ह्यूमन मेड रिसोर्स है, ठीक है। सो टेक्नोलॉजी, आसपास आपको जो भी टेक्नोलॉजी दिख रही है, computers, laptops, television, light, fan, ये सब क्या है, ये सब ह्यूमन मेड RESOURCES हैं। ओके, सो आई थिंक यहाँ पे इसमें तो कोई डाउट नहीं होगा, ह्यूमन मेड रिसोर्स मतलब कोई भी ऐसा रिसोर्स जो हम इंसानों ने, हम ह्यूमंस ने बनाया। ओके, सो एक टॉपिक क्लियर हो गया होगा सारे बच्चों को। आगे बढ़ते हैं, अब हम समझते हैं ह्यूमन रिसोर्स। सो तीन टाइप के रिसोर्स थे, एक था नेचुरल रिसोर्स जो हो चुका है, सेकंड था ह्यूमन मेड रिसोर्स, वो भी हो चुका है, अब थर्ड क्या है, ह्यूमन रिसोर्स, ठीक है। अब देखो आप बच्चों को क्या करना है, कंफ्यूज नहीं होना, ह्यूमन मेड रिसोर्स अलग टाइप है और ह्यूमन रिसोर्स अलग टाइप है, ठीक है।
Refers to number and abilities of the people. तो जब चैप्टर स्टार्ट हो रहा था हमने क्या कहा था कि हम इंसान, हम ह्यूमन भी एक रिसोर्स हैं, ठीक है। हम लोग कैसे एक रिसोर्स हैं? हम लोग क्या हैं, हमारे पास दिमाग है बहुत ज़्यादा, काफ़ी इंटेलिजेंट है, ठीक है। क्लास एट्थ के मेरे इस बार के बच्चे तो वैसे भी बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं एंड बहुत क्रिएटिव हैं, तो हम लोग तरह तरह की चीज़ें करते रहते हैं जो रिसोर्स बना देती हैं। ओके, सो हमारी इंटेलिजेंस की वजह से भी, हमारी इस क्रिएटिविटी की वजह से भी काफ़ी सारी चीज़ें यूजफुल बन रही हैं। ओके, सो हम ह्यूमंस भी एक टाइप ऑफ रिसोर्स हैं। One can not deny the fact that it is skills of human that are valuable. Okay, so अगर हम ह्यूमंस एक रिसोर्स हैं तो इसमें किसी ना किसी बच्चे ने ये सोचा होगा कि अगर ह्यूमंस रिसोर्स हैं, अगर ह्यूमंस इंपॉर्टेंट हैं, तो जब हम कहते हैं कि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है तो उसमें दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए, है ना। ह्यूमंस तो रिसोर्स हैं, ह्यूमंस तो यूजफुल हैं, तो हम क्यों कहते हैं कि पॉपुलेशन इंक्रीज है कितना बहुत ही बड़ा इशू है, ठीक है। वैसे तो काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं पॉपुलेशन इंक्रीज में, इस चैप्टर के कंटेक्स्ट में ये समझते हैं। देखो, बहुत सारे इंसानों, बहुत सारे ह्यूमंस का होने का फ़ायदा नहीं है, हमें क्या करना होगा, उन ह्यूमंस को ट्रेन भी करना होगा, ठीक है, उन्हें पढ़ाना होगा, उन्हें स्किल्स देने होंगे, जॉब ट्रेनिंग करानी होगी, तभी वो लोग रिसोर्स बन पाएंगे। जैसे इंडिया की भी अगर हम बात करें तो एक बहुत ही आ, अच्छी बात हम कह सकते हैं कि इंडिया में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो अगर हम इंडिया के लोगों को अच्छे से सबको पढ़ा पाएँ, सबको ट्रेन कर पाएँ, तो ऐसे में हमारी जो कंट्री है वो बहुत अच्छे से डेवलप कर पाएंगी। ओके, सो हम ह्यूमंस भी एक टाइप ऑफ रिसोर्स हैं, ठीक है। हम लोग अपने नॉलेज को यूज़ कर सकते हैं, हम लोग अपने स्किल्स को यूज़ कर सकते हैं, हमारे वजह से टेक्नोलॉजी है। So human beings are a special resource. तो इसमें देखो, एक तो आपके पास क्वेश्चन कैसे आ सकता है, मान लो ये सेंटेंस उठा के आपके क्वेश्चन पेपर में डाल दें, explain why human beings are a special resource, ये समझाओ कि ह्यूमन बीइंग्स स्पेशल रिसोर्स क्यों है। तो अब आपको ये टॉपिक समझ आ गया, आपको बताना है कि हम ह्यूमन बीइंग्स, हमें क्रिएटिविटी है, इंटेलिजेंस है, हम लोग अपने दिमाग को यूज़ करके, नॉलेज को यूज़ करके काफ़ी सारे रिसोर्स बना सकते हैं, ठीक है। चलो अब एक इसमें एक और चीज़ आप समझ लो, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, इस टर्म का क्या मतलब होता है, ठीक है। ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, जब भी हम ह्यूमंस को एजुकेशन देते हैं, ठीक है, या फिर कुछ ऐसा देते हैं जिनसे उनकी स्किल्स डेवलप हो पाए, जिनसे वो ज़्यादा और इंटेलिजेंट बन जाए, ठीक है, उन्हें अगर जॉब ट्रेनिंग दे दो, एजुकेशन दे दो, तो ऐसे में क्या होगा, ह्यूमंस की जो क्वालिटी है वो और बढ़ने लग जाएगी, है ना। एंड इसी चीज़ को हम कहते हैं ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट।
चलो, तो अभी हमने क्या करा है, तीनों टाइप्स को कवर कर लिया है ना। नेचुरल रिसोर्स आपका हो गया, ह्यूमन मेड रिसोर्स भी हो गया, ह्यूमन रिसोर्स भी हो गया। अगेन मैं आपको फिर से बता देती हूँ, ह्यूमन मेड अलग है, ह्यूमन अलग है। ओके, ह्यूमन मेड RESOURCES मतलब ऐसे RESOURCES जो हम इंसानों ने बनाए हैं, ह्यूमन RESOURCES मतलब हम इंसान खुद, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट टॉपिक क्या है आपका, डेवलपमेंट ऑफ RESOURCES. वैसे इन जनरल SOCIAL SCIENCE के चैप्टर्स में क्या होता है, सबसे पहले तो हम एक चीज़ के बारे में पढ़ते हैं कि वो चीज़ बहुत ही अच्छी है, RESOURCES काफ़ी यूजफुल है। एंड नेक्स्ट टॉपिक में हम क्या पढ़ते हैं कि क्योंकि वो चीज़ इतनी यूजफुल है, हम ह्यूमंस ने क्या करा, उसे इतना यूज़ करना स्टार्ट कर दिया कि अब वो चीज़ खराब होने लग गई। तो सेम केस है RESOURCES के साथ भी। हमें पता चला कि इतने सारे RESOURCES हैं जिन्हें हम यूज़ कर सकते हैं, तो हम ह्यूमंस ने क्या करा, इनडिस्क्रिमिनेटली बिना सोचे समझे बहुत ज़्यादा RESOURCES को यूज़ करना स्टार्ट कर दिया। एंड ऐसे यूज़ करने से दो प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, ठीक है। जब हम RESOURCES को बिना सोचे समझे यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा RESOURCES को निकाल लेते हैं, तो दो इश्यूज क्रिएट होते हैं, ठीक है। एक इशू तो आप सबको पता है कि एनवायरनमेंट, नेचर को नुकसान पहुंचता है, एनवायरनमेंट डैमेज हो जाता है, ओके। सेकेंड प्रॉब्लम क्या है, ठीक है, इसे हम मोर फाइनेंशियल टर्म्स में देख सकते हैं। पैसों के मैटर्स में क्या प्रॉब्लम आती है कि रिच और पुअर लोगों के बीच में गैप बढ़ जाता है। अगर हम इतने सारे RESOURCES को निकालते रहें तो क्या होगा, अगर किसी को रिसोर्स यूज करना है तो उन्हें पैसे देने पड़ेंगे। तो इसका क्या मतलब है, सोसाइटी में क्या होता जा रहा है कि रिच जो लोग हैं वो सारे अपने RESOURCES को खरीद के अपने पास रख लेते हैं। पुअर लोगों के पास एक तो उनके लिए कुछ बचता नहीं, ऊपर से उनके पास इतने पैसे भी नहीं होते कि वो रिसोर्स को खरीद के अपने पास रख पाए। इसीलिए हम कहते हैं कि रिच और पुअर के बीच में जो फर्क है, जो गैप है, वो बढ़ता जाता है। ओके, सो एक दिक्कत ये है, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है, एनवायरमेंटल डैमेज। एनवायरमेंट पर बहुत ज़्यादा डैमेज होता है जब हम रिसोर्स को बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। क्या-क्या डैमेज होते हैं, एक तो है ग्लोबल वार्मिंग, एक है ओजोन लेयर डिप्लीशन, एक है एनवायरमेंटल पोल्यूशन एंड फिर लैंड डिग्रेडेशन। तो ये सारी प्रॉब्लम्स हम देखते हैं कि एनवायरनमेंट के ऊपर आ जाती हैं अगर हम RESOURCES को अच्छे से यूज़ नहीं करते। एक काम करते हैं, इन्हें जल्दी से समझ भी लेते हैं, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, देखो कुछ गैसेस होते हैं जिन्हें हम कहते हैं ग्रीन हाउस गैसेस, जैसे कि CO2, carbon dioxide. Carbon dioxide का क्या काम होता है, एक खास बात है इस गैस में, ये गैस बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, ओके, हीट को ट्रैप कर लेता है। तो आप ऐसे समझो अगर कोई रूम है, उस रूम के अंदर हम लोग CO2 gas को भर दें तो वो रूम बहुत जल्दी गर्म हो जाएगा।
तो अगर अर्थ के ऊपर CO2 जैसी गैसेस इंक्रीज होने लग जाएंगी तो क्या होगा, अर्थ का जो टेम्परेचर है वो बढ़ने लगेगा, अर्थ में गर्मी ज़्यादा होने लगेगी एंड इसी चीज़ को हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, ठीक है। एंड ग्लोबल वार्मिंग एक बहुत ही बड़ा इशू है। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या होगा, क्लाइमेट चेंज होने लगेगा, आसपास जो भी क्लाइमेट है वो बदलने लगेगा, जो ग्लेशियर्स हैं, बड़े-बड़े चट्टान हैं जो आइस के बने हुए हैं वो सब मेल्ट होने लगेंगे, तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू है। नेक्स्ट, ओजोन लेयर डिप्लीशन के बारे में अगर हम बात करें, एटमॉस्फेयर पता है सबको, अर्थ के अराउंड हम कहते हैं कि एक layer of blanket of air है, ठीक है, जिसे हम कहते हैं एटमॉस्फेयर। तो ये अर्थ के अराउंड जो गैस का लेयर है उसमें एक लेयर है जिसे हम कहते हैं ओजोन लेयर। अब ओजोन लेयर का क्या काम होता है, ये हमें सन के हार्मफुल रेज से बचा के रखता है। हमें क्या लगता है कि सन में से कोई रेज आ रही होंगी तो सारी बढ़िया होंगी, ऐसा नहीं है। सन में से कुछ हार्मफुल रेज भी आती हैं जैसे कि UV rays. And ozone layer का क्या काम होता है, ये देखना कि ये जो हार्मफुल रेज हैं ये अर्थ तक ना पहुंच पाए, ठीक है। बट जब हम बहुत ज़्यादा पोल्यूशन करते हैं उस वजह से धीरे धीरे ये ओजोन लेयर हटने लग जाता है, ठीक है। अब अगर ओजोन लेयर हटेगा तो क्या होगा, सन की जो हार्मफुल रेज हैं, जो यूवी रेज हैं, वो अर्थ के अंदर आने लगेंगी। अर्थ के अंदर अगर सन की हार्मफुल रेज आएंगी तो क्या उससे हमें कोई दिक्कत होगी? बिल्कुल होगी। यूवी रेज अगर ह्यूमंस के स्किन को ज़्यादा टाइम ह्यूमंस के ऊपर भी अगर यूवी रे पड़े तो स्किन कैंसर, सन बर्न्स, ऐसी सारी डिजीजेस हो जाती हैं। एनिमल्स के लिए भी अच्छा नहीं है, प्लांट्स के लिए भी अच्छा नहीं है। ओके, सो ये एक इशू है। इसके अलावा environmental pollution, land degradation, environmental pollution मतलब air pollution, water pollution, soil pollution, ये सब हो रहा है। लैंड डिग्रेडेशन मतलब कोई ऐसा काम करना जिसकी वजह से लैंड, ज़मीन की जो क्वालिटी है वो ख़राब होती चली जाए, ठीक है। जैसे जब हम माइनिंग करते हैं, माइनिंग मतलब ज़मीन को जब हम खोद के RESOURCES, मिनरल्स को निकालते हैं, तो ऐसे में भी लैंड की जो क्वालिटी है, ज़मीन की जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाती है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो आजकल चल रहे हैं क्योंकि हम लोग RESOURCES को बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। अब हम जल्दी से सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। फर्स्ट प्रॉब्लम हमने क्या पढ़ा था कि रिच और पुअर के बीच में जो फ़र्क है वो बढ़ता जा रहा है, है ना। तो सॉल्यूशन क्या है, हमें क्या करना चाहिए, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन सबने सुना होगा, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब हर एक चीज़ को बराबर तरीके से बांटना, ठीक है। बट इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन से भी एक अच्छा सॉल्यूशन ये है कि हमें इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहिए, ठीक है। अब ये एक नया टर्म है बट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, सो अच्छे से ध्यान से एक बार समझ लो। मान लो मेरे पास दो बच्चे आए, दो स्टूडेंट्स आए, स्टूडेंट वन और स्टूडेंट टू।
ठीक है, और मैं इक्वल बराबर डिस्ट्रीब्यूशन कर रही हूँ। मेरे पास दस चॉकलेट है, मैं क्या करूंगी, पांच चॉकलेट स्टूडेंट वन को दे दूंगी, पांच चॉकलेट स्टूडेंट टू को दे दूंगी। ओके, स्टूडेंट वन अपने घर से ही तीन चॉकलेट्स को लेके आया था, ठीक है, पर मुझे बराबर तरीके से बांटना था तो मैंने दोनों को पांच पांच चॉकलेट्स दे दिए। अब मान लो मुझे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं करना, मुझे इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन करना, ठीक है, तो इस केस में मैं क्या करूंगी, अब मैं बच्चों के ज़रूरतों के हिसाब से उन्हें चॉकलेट बांटूंगी। मुझे पता है स्टूडेंट वन पहले से ही तीन चॉकलेट साथ लेके आया, तो मैं सिर्फ उसे दो चॉकलेट दूंगी, और मुझे पता है स्टूडेंट टू के पास कोई भी चॉकलेट नहीं है तो मैं उसे पांच चॉकलेट्स दे दूंगी। तो इसे हम कहते हैं इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब लोगों के ज़रूरतों को देखना एंड उसके बाद RESOURCES को बांटना। ओके, सो ये करने की ज़रूरत है। इसे आप एक डायग्राम के साथ भी समझ सकते हो। सो मान लो एक गेम चल रहा है, बीच में दीवार है और तीन बच्चे झांक के देखना चाहते हैं कि वहां पे क्या चल रहा है। ओके, एंड हमने क्या सोचा, बच्चे हैं ये लोग देख नहीं पा रहे होंगे, तो तीनों को हमने बराबर लेंथ का एक, मान लो ये चेयर है, ठीक है, चेयर दे दिया, तीनों को बराबर लेंथ का चेयर दे दिया। बट इसमें क्या दिक्कत है, एक बच्चा इतना छोटा है कि उसे इस चेयर से कोई फायदा नहीं हो रहा, ठीक है, ये बीच में जो बच्ची है उसके लिए तो ठीक है, ठीक है, और लेफ्ट में शायद ये जो बच्चा है वो इतना लंबा है कि उसे शायद चेयर की ज़रूरत ही नहीं थी। तो अगर हम इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन करें तो हम क्या करेंगे, जो सबसे छोटा बच्चा है उसे थोड़ा सा बड़ा चेयर दे देंगे ताकि वो देख पाए। बीच वाली बच्ची को तो खैर दिख रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। एंड ये वाला जो बच्चा है, क्योंकि इसकी हाइट इतनी ज़्यादा है, हम इसे चेयर ही नहीं देंगे, उसे वैसे ही दिख रहा है। ओके, सो ये कॉन्सेप्ट होना चाहिए, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हमें करना चाहिए, ठीक है। सो एक सॉल्यूशन हो गया। नेक्स्ट हमने क्या डिस्कस करा कि एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा चल रही हैं, ठीक है, तो उसका सॉल्यूशन क्या है। वैसे I hope सारे बच्चों ने दिमाग लगाया एंड कमेंट सेक्शन में बताया है कि वाटर को कैसे हम कंजर्व कर सकते हैं, ठीक है, कि कैसे वाटर को हम कम से कम यूज़ करें और प्रोटेक्ट करें। चलो, तो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स का क्या सॉल्यूशन है, हमें करना चाहिए sustainable development. Okay, sustainable development वैसे तो प्रीवियस क्लासेस में हमने इन शॉर्ट डिस्कस करा था, आज इन डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का क्या मतलब होता है, डेवलपमेंट करो, ठीक है, आप तरक्की करो कंट्री की, प्रोग्रेस करो, पर डेवलपमेंट इस तरीके से करो कि पॉइंट वन, एनवायरनमेंट को कोई भी डैमेज ना पहुंचे, ठीक है, एनवायरनमेंट को कोई नुकसान ना हो। पॉइंट टू, डेवलपमेंट इस तरीके से करो कि जो फायदा है वो फ्यूचर जनरेशन को भी मिले। ये नहीं सोचना कि बस हमारे लिए डेवलपमेंट करना, ठीक है, ऐसा सोचो कि दस साल के बाद, बीस साल के बाद इस डेवलपमेंट का फायदा किसी तक, किसी बच्चे तक, किसी सिटीजन तक पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा। ओके, सो इसे हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहते हैं। एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में कुछ पॉइंट्स आप समझ लो, आपके फ्यूचर क्लासेस में भी काम ही आएगा। ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट में क्या होता है? Respect and care for all forms of life. जो भी लिविंग थिंग्स हैं, जो भी फॉर्म्स ऑफ लाइफ है, उनकी रिस्पेक्ट करो, उनकी केयर करो। प्लांट्स हो गए, एनिमल्स हो गए, सबको रिस्पेक्ट करो, उनकी केयर करो। Improve the quality of human life, ठीक है, ह्यूमंस का जो लाइफ है उसे भी आप इम्प्रूव करो, मतलब डेवलपमेंट करो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। Conserve earth's vitality and diversity, earth में जो लाइफ है, अर्थ में जो डाइवर्सिटी है, जो अलग अलग टाइप के प्लांट्स हैं, अलग अलग टाइप के एनिमल्स हैं, उन्हें कंजर्व करो, प्रोटेक्ट करो। Minimise the depletion of natural resource, जितना हो सके उतना कम यूज करो नेचुरल रिसोर्स का। ठीक है, ऐसा नहीं करना कि नेचुरल रिसोर्स बहुत सारे हैं तो सबको साथ में यूज कर लिया, कम से कम यूज करो नेचुरल रिसोर्स को। अपने पर्सनल एटीट्यूड को चेंज करो, ठीक है, खुद भी अपने तरीकों को बदलो। जैसे अभी मैंने आपको क्वेश्चन दिया कि वाटर को हम कैसे कंजर्व कर सकते हैं, कैसे हम वाटर को बचा सकते हैं, सो हम अपने तरीकों को चेंज करके कर सकते हैं, है ना। सो ये भी करने को बोला है। Next, enable communities to care for their own environment. खुद तो अच्छे स्टेप्स को फॉलो करो, साथ ही साथ जो कम्युनिटीज़ हैं, आपकी जो फ्रेंड्स हैं, फैमिलीज़ हैं, जो सोसाइटी है, उन लोगों को भी इस चीज़ के बारे में बताओ, ठीक है। चलो, तो काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स हमने इस चैप्टर के बारे में समझ लिए हैं in detail. Types of resources आपका हो गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट वाला टॉपिक भी हो गया। अब हम क्या करेंगे, क्विज स्टार्ट करेंगे, जल्दी से सब लोग रेडी हो जाओ। Okay, first question, balancing the needs to use resource and also conserve them for future generation is called option A development, option B sustainable development, option C devaluation, option D none of these. ठीक है, क्या लिखा है? Conserve them for future generation. Next question, using resources carefully and giving them time to restore is called. सोच समझ के जब हम RESOURCES को यूज करते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं? Option A resource conservation, option B resource depletion, option C resource pollution, option D none of these. Next question, technology is an example of. Technology किस चीज का एग्जाम्पल होता है? Option A human made resource, option B natural resource, option C both A and B, या फिर option D none of these. कौन से टाइप ऑफ रिसोर्स में हमने टेक्नोलॉजी के बारे में पढ़ा था?
Next, coal is an example of, ठीक है, कोल वैसे एक फॉसिल फ्यूल होता है, तो सोचो किस चीज़ का एग्जाम्पल है ये। Option A renewable resource, option B non renewable resource, option C human resource, option D none of these. चलो जल्दी से इन क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है कि जब आप RESOURCES को इस तरीके से यूज़ करते हो कि वो रिसोर्स आपके फ्यूचर जनरेशन को भी मिल पाए, तो हम उसे क्या कहते हैं? हम उसे कहते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ओके, जस्ट अभी ये टॉपिक कवर किया था ना, तो राइट आंसर है option B sustainable development. Next, using resources carefully and giving them time to restore is called. जब हम RESOURCES को सोच समझ के यूज़ करते हैं, उन्हें टाइम देते हैं ताकि वो अच्छे से फिर से RESOURCES आ पाए, तो हम उसे क्या कहते हैं? Resource conservation. कंजर्वेशन वर्ड का क्या मतलब होता है? किसी भी चीज़ को प्रोटेक्ट करना, किसी भी चीज़ को संभाल के यूज़ करना। तो राइट आंसर है option A resource conservation. Next, technology is an example of. Technology में क्या आ जाता है? जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था मोबाइल, ठीक है, सो मोबाइल एक टेक्नोलॉजी है ये भी। तो मोबाइल को किसने बनाया? हम लोगों ने बनाया। तो ये किस कैटेगरी में आ जाएगा? ह्यूमन मेड रिसोर्स, मतलब कोई ऐसा रिसोर्स जो हम इंसानों ने ही बनाया है। तो राइट आंसर है option A human made resource. Next, coal is an example of. तो कोल मैंने आपको क्वेश्चन के बीच में ही बताया था कि कोल क्या है, एक फॉसिल फ्यूल है, ठीक है। फॉसिल फ्यूल मतलब अगर ये चीज़ एक बार हमने ख़त्म कर दी तो उसके बाद हमें काफ़ी सालों तक वेट करना पड़ेगा कि कोल फिर से बने। ओके, सो ये लिमिटेड है, एक बार ख़त्म कर दिया तो बस फिर हमारे जनरेशन तक तो नहीं बचेगा, फ्यूचर में कभी हो सकता है कोल फिर से आ जाए। तो इस टाइप के रिसोर्स को हम कहते हैं नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स, जो एक बार ख़त्म हो गया तो फिर से बनने में काफ़ी लंबा टाइम लग जाएगा। तो राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी। एंड ये आप बच्चों का क्विज था। जिन भी बच्चों के राइट आंसर्स हैं, very good, keep it up. अगर सारे के सारे आंसर्स राइट हैं, जो मुझे पता है काफ़ी बच्चों के होंगे, एंड अगर ऐसा है तो very good, keep it up, मतलब आप लोगों ने अच्छे से सुना है क्लास में। बट अगर गलतियां भी हो रही हैं तो इट्स कम्प्लीटली ओके, ये तो क्विज ही चल रहा है आपका, करो, यहाँ पे गलतियां करने में कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम थोड़ी है ये। एंड जब भी वैसे कोई नई चीज़ सीखते हैं तो प्रोसेस यही होता है कि इधर उधर गलतियाँ हो जाती हैं, बट आपको क्या करना है, इन गलतियों को ध्यान में रखो। मैं रोज़ आपसे कहती हूँ बिल्कुल डीमोटिवेट नहीं होना, इन गलतियों को याद रखो, देखो फ्यूचर क्लासेस में ये मिस्टेक रिपीट ना हो। ओके, चलो तो जो मेन कॉन्सेप्ट्स थे आपके चैप्टर के वो हम कवर कर चुके हैं, मतलब चैप्टर आपका फिनिश हो चुका है। तो नेक्स्ट क्लास से हम क्या करेंगे, हम NCERT Discussion स्टार्ट करेंगे, मतलब जो क्वेश्चन आंसर्स हैं इस चैप्टर के वो करना स्टार्ट करेंगे। एंड मैं अभी बता रही हूँ आपको, जैसे ही क्वेश्चन आंसर्स खत्म होंगे नेक्स्ट टू नेक्स्ट क्लास तक आपका एक मेगा क्विज होगा। ओके, सो उसकी तैयारी अभी से ही करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। चलो तो दैट्स इट फॉर टुडे, आज के लिए इतना ही। अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। So bye bye, take care and thank you.